Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल गुड कर्मा में। और गाइस आज की रीडिंग का जो टॉपिक है वो ये है कि पीठ पीछे आजकल आपको लेकर क्या बातें हो रही हैं। ओके, आजकल पीठ पीछे लोगों के बीच क्या बातें हो रही हैं आपको लेकर, वही हम देखेंगे। टाइमलेस है तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी, साथ ही जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है तो आप लड़के हैं लड़की हैं दोनों के साथ रेजोनेट करेगी। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सो प्लीज़ ओपन माइंड होके देखिएगा, जितना रेजोनेट करता है उतना ही रखिए, बाकी का छोड़ दीजिए। ओके, और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। और अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे, जो कि मैंने अबाउट सेक्शन में लिंक कर दिया है। ओके, I hope आपको कार्ड विजिबल होंगे। बॉटम ऑफ डेक आया पॉसिबिलिटी। I hope guys आपको कार्ड क्लियर होंगे। हाँ, सो लोगों के भी, सो लोगों की, आ, सो लोगों की, I hope guys आपको कार्ड विजिबल होंगे। सो लोग पीठ पीछे क्या बातें कर रहे हैं आपको लेकर? गाइस यही बातें हो रही हैं आपको लेकर कि आजकल ना आपको बहुत ज़्यादा आउटसाइडर फील हो रहा है। ओके, मे बी शायद वैसी सिचुएशन है नहीं जैसी आप समझ रहे हैं या आपको दिख रही है, जिसकी वजह से ना शायद आपको गुस्सा आ रहा है या आप बहुत जल्दी इरिटेट हो रहे हो या आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये चीज़ें सिचुएशन कैसे बदल गई। ओके, उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप बेवजह की ना बातों को तूल दे रहे हैं या बेवजह ना लोगों से आप कटे कटे से फील कर रहे हैं। लोगों के साथ ना आपको उस तरीके का आप कनेक्शन फील नहीं हो रहा है जैसा कि आप पहले फील करते थे। अब आपको ना वो ग्रुप में, वो भीड़ में ना खुद को अलग ही आप देख पा रहे हैं या आपको लग रहा है कि लोग ना मतलब मुझे अलग तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे है कि भाई आप भीड़ चाल नहीं चल रहे हैं, या तो आप बिल्कुल ही आप लोगों से अलग हो गए हैं, आपकी सोच अलग हो गई है या आपका देखने का नज़रिया बदल रहा है।
तो लोग आपके साथ ना वो जेल नहीं कर पा रहे हैं, वो मैच नहीं कर पा रहे हैं आपकी एनर्जी को, तो जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा आउटसाइडर फील हो रहा है या लोग पीठ पीछे बातें कर रहे हैं कि बेवजह आपको ये सब चीज़ें लग रही है, जबकि ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। लेकिन जो आपको फील हो रहा है अलग होना औरों से, वो बात सच है, लेकिन लोगों को लग रहा है कि नहीं आपकी गलत फहमी है, आपको हम वैसे ही आज भी ट्रीट करते हैं जैसे पहले ट्रीट करते थे, बट ऐसा कुछ नहीं है। अगर मैं इस रीडिंग के बेस पे कहूँ तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि नहीं आप गलत सोच रहे हो, आप वैसे ही हो उन लोगों के बीच, वैसे ही आपकी रेपुटेशन है जैसे पहले थी। लेकिन सच बात यही है कि जैसा आप फील कर रहे हो, जो आपका इंट्यूशन कह रहा है कि नहीं अब मैं इन लोगों के साथ मैच नहीं कर पा रहा हूँ, या इनके साथ मेरी फीलिंग्स मैच नहीं कर रही है, मेरे थॉट मैच नहीं कर रहे हैं, या मुझे यहाँ बहुत ज़्यादा आउटसाइडर वाली फीलिंग आ रही है, तो वो सच है। ओके, आई होप आप अब क्लियर कर पा रहे होंगे कि इन्हें तो ऐसा लग रहा है ये पीठ पीछे बातें कर रहे हैं कि नहीं भाई आपको गलत फहमी हो रही है, लेकिन एक्चुअल में है। ओके, जिसकी वजह से ना आपको गुस्सा आ रहा है या लोगों के साथ ना आपके कनेक्शन जो है वो बिगड़ रहे हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग होना, ये चीज़ें हो रही हैं, क्योंकि आपको वो फील हो रहा है कि भाई मेरे को आउटसाइडर जैसा फील करा रहे हैं ये लोग, या ये लोगों की सोच बिल्कुल अलग है, या ये लोग मेरी बातों का जवाब नहीं दे रहे हैं, या ये लोग मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। तो आपको जो फील हो रहा है वो एक्चुअल में आपके साथ हो रहा है। तो आप बोल रहे हैं, आप लोगों के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से और भी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। साथ ही ये भी मुझे दिख रहा है कि आपके अंदर ना और भी ज़्यादा क्रिएटिविटी आ गई है, या लोग पीठ पीछे बातें करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, बहुत आर्टिस्टिक नेचर है आपका, या काफ़ी ज़्यादा आर्ट एंड कल्चर इन सब चीज़ों में आप इंटरेस्ट रखते हैं, या बहुत ही क्रिएटिव माइंड के पर्सन हैं आप, जो वो कहते हैं ना बदसूरत चीज़ को भी खूबसूरत बना दे, वो वाला टैलेंट है आपके अंदर। साथ ही काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आई है आपके अंदर, मतलब वो चीज़ मुझे दिख रही है कि आपका खुद का ड्रेसिंग स्टाइल, आपका कम्युनिकेट करने का तरीका, या अभी तक जिस तरीके की जिस आर्ट फॉर्म में आप काम करते थे उससे हटके अब आप कुछ नया ट्राई कर रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है। ओके, और कहीं ना कहीं उन्हें आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन भी हो रही है, या आपको ना एक ऐसे पर्सन के तौर पे देखते हैं जो बहुत अबंडेंट है, सेटिस्फाइड है अपनी लाइफ से, जो भी कुछ कर रहा है वो उसमें खुश है, उस तरीके से आपको देखा जाता है। साथ ही उन्हें ऐसा लगता है कि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत ब्लेस्ड चाइल्ड है। ओके, बहुत ब्लेस्ड पर्सन है, काफ़ी नॉलेजेबल है, इंटेलिजेंट है। आप जिस भी फील्ड में हो ना उसका आपको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज है। मतलब उसमें ना वो कहते हैं ना कि भाई एक ही फील्ड के हैं सेम, एक को होता है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट तो वो डेप्थ में जाके उसकी स्टडी करता है, अपनी रिसर्च करता है या उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देता है, और एक है कि हाँ सीखा है बट इतना इंटरेस्ट नहीं है। तो वही चीज़ है कि आपने जो भी कुछ सीखा है ना उसमें आप बहुत ही ज़्यादा आगे तक, मतलब उसमें ना बहुत डेप्थ तक नॉलेज रखते हैं आप।
ये चीज़ है। और उन्हें ऐसा लगता है कि नहीं, ये पर्सन जो है ना काफ़ी नॉलेजेबल है, इंटेलिजेंट है, बस थोड़ा सा नेचर वाइज गुस्सैल है, आर्ग्यूमेंट करने में माहिर है और जल्दी इरिटेट हो जाता है या जल्दी इसको ना गुस्सा आ जाता है, फ्रस्ट्रेट हो जाता है चीज़ों को लेकर, या चीज़ें इसके अकॉर्डिंग ना हो तो बहुत जल्दी फ्रस्ट्रेट हो जाता है, या इसको वो अटेंशन ना मिले, क्योंकि आप एक अटेंशन ग्रैपर भी हो सकते हैं, क्योंकि आपको ये लगता है कि हाँ मैं सबसे अलग हूँ। ओके, मे बी शायद ऐसा हो सकता है कि आप किसी ग्रुप में हैं, ग्रुप सर्कल में हैं या आप फ्रेंड सर्कल में भी आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो उन सबसे अलग है। जैसे सारे जो आपके फ्रेंड्स हैं वो इंजीनियरिंग किए हुए हो, लेकिन आपने कुछ और ही लिया हो, आपने आर्ट्स ली हो या आप कॉमर्स साइड से हो, तो वो एक है कि आप उन सबसे ना हटके कुछ कर रहे हैं और ये चीज़ में ना आप बहुत माहिर हैं, बहुत नॉलेजेबल हैं, इंटेलिजेंट है, या उस चीज़ में एक अच्छी पोस्ट पे हैं आप, ठीक है। तो ऐसा मुझे लग रहा है कि आपके जो फ्रेंड्स हैं या जिस भी आप ग्रुप सर्कल में हैं, जिन भी लोगों के साथ आपका उठना बैठना है, उनको आपकी वर्थ पता है कि आप औरों से अलग हैं, उन सभी लोगों से अलग हैं, अलग नॉलेज रखते हैं, काफ़ी क्रिएटिव है, इंटेलिजेंट हैं, शार्प माइंडेड पर्सन है। ओके, तो लेकिन उसका ना आपको थोड़ा या तो ईगो है, उन्हें ऐसा लगता है कि आपको उस चीज़ का ना ईगो है, वो कहते हैं ना कि घमंड सा आ जाता है, हाँ भाई मैं इस चीज़ में माहिर हूँ, वो वाली चीज़ें होने लगती है। या वो सोचते हैं कि आप थोड़ा उनके हिसाब से सोचें, थोड़ा उनके हिसाब से चलें, तो ऐसा आप करते नहीं हैं, आप औरों से अलग ही सोच रखते हैं। इसकी वजह से भी पीठ पीछे बातें होती है कि आपको ना वो एडजस्ट करना नहीं आता है। वो है कि भाई मैंने ठान लिया कि मुझे ये करना है तो मतलब यही करना है, आप किसी के साथ एडजस्ट होना नहीं चाहते। आप अपने आप को वो कहते हैं ना कि नहीं भाई मैं तो टॉप पर हूँ तो मैं टॉप पर ही रहूँगा, या मैं तुम लोगों से अलग हूँ, यूनिक हूँ, मैं अच्छा कर रहा हूँ तो सबकी अटेंशन जो है ना मुझी को मिलनी चाहिए, वो कुछ लग रहा है मुझे, जिसकी वजह से उन्हें ऐसा लगता है कि वो चीज़ें पॉसिबल नहीं है कि हमेशा हो। तो इस चीज़ को लेके भी वो पीठ पीछे बातें करते हैं कि हमेशा इसको अटेंशन चाहिए, या दुनिया जो कर रही है, जो चीज़ें हो रही हैं, या लोग साथ में मिल के कुछ कर रहे हैं तो ये हटके ही करेगा। अगर इसको बोला कि भाई ये इस तरीके से कर, हमारे हिसाब से कर, या हम जैसा कर रहे हैं वैसे कर, तो आप उन चीज़ों में बंधते नहीं हैं। और वो जब आपको दबाना चाहते हैं, डोमिनेट करना चाहते हैं, तो फिर आपका यही रूप दिखता है, आपकी आर्ग्यूमेंट हो जाती है, आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, आप जल्दी से आ, उन पर गुस्सा उतारने लग जाते हो, आपकी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, तो वो चीज़ें उन्हें लगती हैं और इसी के लिए बातें करते हैं। साथ ही उन्हें ऐसा लगता है कि थोड़ा चेंज भी आया है आप में, या तो ऐसा हो सकता है कि पहले ना बहुत जल्दी आर्ग्यूमेंट करना और बहुत जल्दी तड़ाक से जवाब दे देना, लेकिन अब आजकल बहुत साइलेंट हो गए हो आप, बिल्कुल साइलेंट, मतलब ज़्यादा आप ग्रुप में एक्टिव नहीं रहते हो, या अपने फ्रेंड्स के साथ एक्टिव नहीं रहते, ज़्यादा किसी से बातचीत नहीं करते या ज़्यादा आपकी आर्ग्यूमेंट वगैरह नहीं होती या कोई आपके साथ पंगे भी लेता है तो आप उसे छोड़ देते हो, इग्नोर मार देते हो, तो उन्हें ये लगता है कि भाई ये तो बिल्कुल ही शांत हो गया, इसे क्या हो गया, बहुत स्लो डाउन तरीके से चल रहे हो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। साथ ही उन्हें ऐसा लगता है ना कि आप अलग ही लेवल के हो, आपको समझ पाना ना बहुत मुश्किल है, क्योंकि कभी आपका ये नेचर देखने को मिलता है, कभी आपका ये नेचर देखने को मिलता है, कभी आप बहुत अबंडेंट है, लेज़ीपन दिखाते हैं, कभी एकदम ही फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, तो उन्हें समझ नहीं आता कि आपके कितने रूप हैं। और एक तरीके से ना उनके लिए यही है, वो पीठ पीछे यही बातें करते हैं कि इस इंसान को समझ पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसका कब क्या रूप दिखे हमें नहीं समझ आएगा। टैलेंटेड हो, काफ़ी इंटेलिजेंट हो, इसलिए वो आपको छोड़ते भी नहीं हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि इस इंसान के साथ यानी कि आपके साथ बनाए रखना बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि लोग आजकल मतलब के रिश्ते रखते हैं और हमें ये चीज़ कभी नहीं भूलनी चाहिए। तो कुछ लोग हैं जो मतलब से आपके साथ जुड़े हुए हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि भाई हमें इनसे क्या लेना देना है, हमें तो बस उस चीज़ से है कि भाई इनके साथ जुड़े रहेंगे तो हमारा वो काम बन जाएगा, या आगे हमें इनकी हेल्प चाहिए होगी तो ये हमारी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाएंगे, क्योंकि हम इनके बुरे टाइम में भी इनके साथ हैं या हर सिचुएशन में हम इनके साथ खड़े हैं। ओके, तो वो एक सेल्फिश वाला भी उनका पॉइंट है आपको लेकर कि वो आपके साथ इस वजह से भी जुड़े हैं या इस वजह से भी पीठ पीछे बातें करते हैं, या वो बोलते हैं जेन्युइनली वो ये चीज़ें बोलते हैं कि अरे हमें इसके नेचर से क्या लेना देना है, कि भाई ये तो कभी कुछ है कभी कुछ है और ठीक है हमें करना क्या है, जब हमें इससे ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इंटेलिजेंट है, काफ़ी नॉलेज रखता है, काफ़ी एक्सपीरियंस वाला पर्सन है, ठीक है, और मे बी शायद गवर्नमेंट जॉब में आप हो सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब में हो सकते हैं, आपका खुद का बिजनेस हो सकता है, और आप थोड़ा ना मनमौजी टाइप के पर्सन हो, ये भी चीज़ है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत मनमौजी टाइप के पर्सन हो, तो उन्हें ऐसा लगता है कि ठीक है हम इसकी लाइफस्टाइल से या इससे हमें क्या लेना देना है, असल में तो हमें इसके जो वो कहते हैं ना कि इसकी वजह से हमारी जो हेल्प हो जाएगी, वही मतलब का रिश्ता, इस वजह से वो आपके बारे में पीठ पीछे बातें करते हैं। और कहीं ना कहीं वो सोचते भी है कि ये इंसान ना औरों से अलग ही है, यूनिक है, या इसका दिमाग ही अलग लेवल पे चलता है, या इसको समझ पाना बहुत मुश्किल है, कब इसको गुस्सा आ जाए कुछ पता नहीं, कब ये शांत हो जाए बड़ी बात कुछ छोड़ दे पता नहीं। और इंट्यूशन पावर आपका काफ़ी अच्छा होगा। ओके, काफ़ी अच्छा आपका इंट्यूशन पावर है और लोगों को ऐसा लगता है ना कि आप काफ़ी ब्लेस्ड हैं, या आप जो भी बात बोलते हैं ना वो एक्चुअल में हो जाती है। वो होता है ना कि मे बी शायद ऐसा हो सकता है कि आप स्पिरिचुअलिटी से जुड़े हों, बट यहाँ मुझे स्पिरिचुअलिटी से ज़्यादा ना कुछ ऐसा फील हो रहा है कि आप या तो खुद का बिजनेस करते होंगे, क्रिएटिविटी से जुड़े हुए पर्सन होंगे, कुछ क्रिएटिव फील्ड से जुड़े हुए होंगे, ठीक है, आर्टिस्टिक कोई क्वालिटी आपके अंदर होगी तो उसमें आप माहिर हो सकते हैं। आप सोशल मीडिया पे भी हो सकते हैं, ओके, ऐसा हो सकता है कि सोशल मीडिया पे इन्फ्लुएंसर हो, ऐसा भी हो सकता है। आपका लाइफस्टाइल काफ़ी अच्छा है, फैमिली बैकग्राउंड आपका काफ़ी अच्छा है, ओके, तो उन्हें ना समझ नहीं आता। साथ ही उन्हें ना ऐसा भी लगता है कि आप बहुत लेज़ी हो, अपना काम भी आप दूसरों से करवाना चाहते हो। उन्हें ये भी चीज़ें लगती हैं कि आप ना खुद कुछ करना नहीं चाहते। मतलब वो भी है कि आपको देखते हैं, आपकी जो स्ट्रेंथ है, जो आपका पावर है कि आप काफ़ी नॉलेज रखते हो या आपने बहुत कुछ अचीव किया है, तो कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लगता है कि ये लक की वजह से अचीव कर लिए, शायद आप उतने हो नहीं या आप उससे भी ज़्यादा अचीव कर सकते हो, लेकिन अपने लेज़ीपन की वजह से आप अचीव नहीं कर पा रहे हो। ये भी चीज़ें उन्हें लगती हैं। I hope आपको क्लियर हो रही होगी रीडिंग। आपका ड्रेसिंग स्टाइल बहुत अच्छा लगता है उन्हें, आपका लाइफ स्टाइल काफ़ी अच्छा लगता है उन्हें। एकदम नीट क्लीन रहना पसंद होगा आपको, ऐसा हो सकता है। अच्छे से ड्रेसअप होना पसंद होगा आपको। ये है कि आप किसी के लिए भी ना बदलते नहीं हो खुद को। एक और चीज़ है, जो हो ना जैसे हो मुंह पर हो, मतलब आप किसी के पीठ पीछे छुपना, वो कहते हैं ना कि दूसरों के आड़े में आके कुछ बातें बोलना, ऐसी चीज़ें नहीं करते। जो हो आप मुंह पर हो। और इसी वजह से ना शायद आपके बहुत गिने चुने ही रिश्ते होंगे जो अच्छे होंगे, जिनके साथ आपका बॉन्ड अच्छा होगा। हर किसी के साथ आपका होगा नहीं, या हर कोई आपको नहीं समझ सकता। आपको समझ पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि आपकी ना बहुत सारे शेड हैं। कभी शांत हो जाते हो, कभी गुस्से वाले हो जाते हो, कभी लेज़ी दिखाते हो खुद को, बहुत ज़्यादा लेज़ीपन है आपके अंदर। कभी आप इस तरीके के काम करते हो कि लोगों को हैरानगी होती है कि भाई ये काम इस इंसान ने किया है, या इतना टैलेंटेड है कि भाई औरों से अलग सोच, एकदम अलग हटके काम करना, अपनी हटकर क्रिएटिविटी दिखाना। कभी-कभी आप अपनी नॉलेज भी दिखा देते हो कि हाँ भाई आप में कितनी नॉलेज है या आप क्या-क्या कर सकते हो, वो चीज़ है। या आपका जो भी बैकग्राउंड है या जो भी कुछ देख रहे हैं, जो भी कुछ आपने अचीव किया है, उसको लेके उन्हें बड़ी हैरानगी होती है कि भाई ये सब चीज़ें इस इंसान ने अचीव की हैं, वो वाली चीज़ें हो जाती है। कभी-कभी क्या होता है कि एकदम ही हड़बड़ी में आ जाते हो कि नहीं अब भी होना चाहिए ये काम, वही फ्रस्ट्रेट हो जाना, गुस्सा हो जाना कि नहीं ये काम तो ऐसे नहीं ऐसे ऐसे होना चाहिए और इसी टाइम होना चाहिए। कभी बिल्कुल ही स्लो डाउन हो जाते हो। तो बहुत सारे शेड है आपके और इसी वजह से ना वो आपको समझ नहीं पाते कि भाई ये इंसान है क्या चीज़। उन्हें मतलब ये लगता है कि भाई ये खुद को भी नहीं समझ पाया, ऐसा है। कभी आपको आउटसाइडर फील होता है खुद को लेके, या आप खुद में ही फील करते हो या लोगों को बोलते हो। उन्हें ऐसा लगता है या तो उन्हीं की तरह हो जाओ, उनके हिसाब से चलो, उनकी जो बातें हैं वैसी बातें करो आप, मतलब आप अपनी वो यूनिकनेस हटा दो, तब तो वो आपकी सुनेंगे, नहीं तो आपका ऐसे ही फील होगा आउटसाइडर। यहाँ पे ताला खुला हुआ है, ठीक है, आप अंदर आ सकते हो, लेकिन आप क्यों नहीं आ रहे हो? आपको फिर इनकी तरह बनना पड़ेगा, वही भेड़ चाल चलनी पड़ेगी आपको।
मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है ना आप किसी से डरते नहीं हो, तो जो हो आप मुंह पे बोल देते हो, ये चीज़ भी है आपके अंदर कि भाई किसी का डर थोड़ी है। मैंने जो कहा था ना कि मुंह पे बोल देते हो, जस्टिस लवर हो आप, आपसे कुछ गलत बर्दाश्त नहीं होता, जो है आप मुंह पे बोल देते हो, अच्छा लगा बुरा लगा, और वो चीज़ ना उन्हें खल जाती है। वो चाहते हैं कि आप उनकी ही तरह बिहेव करो, या वो जैसे चाहते हैं, या वो जो जी हजूरी करते हैं उस टाइप की चीज़ें आप करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, जो कि आप नहीं करते। आप डायरेक्ट मुंह पे बोलते हैं। और यहाँ पे ना मुझे बहुत मतलब वो सर्कल टाइप का लग रहा है, क्योंकि यहाँ भी लोग हैं, यहाँ भी वो भीड़ है इतनी सारी, ये इन्हें भीड़ ही कहते हैं ना, पता नहीं गाइस। यहाँ भी बहुत सारी वो लग रही है मुझे, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है ये कोई ग्रुप सर्कल सा होगा, चाहे ये आपका स्टडी ग्रुप हो या फिर आपका फ्रेंड सर्कल हो या आपके मोहल्ले पड़ोस में हो, कि भाई सब सेम सी बातें बना रहे हैं लेकिन आप औरों से अलग हैं। यहाँ भी देखोगे तो, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ है कि आपको जो औरों से अलग और यूनिक बनाता है, और इसी वजह से उन्हें चिढ़ भी है। उन्हें ये लगता है कभी-कभी कि भाई इसका टैलेंट इसको कहीं अलग ही लेवल पे लेके जाएगा, मतलब आप औरों से अलग कुछ कर रहे हैं और इसी वजह से आपकी वैल्यू भी है और इसी वजह से चिढ़ भी है, जिसकी वजह से पीठ पीछे बातें हो रही हैं। मतलब वो आपको दूर हटाना भी नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि नहीं, जब काम पड़ेगा तो आप ही काम आने वाले हो, ठीक है, चाहे फाइनेंशियली हो, चाहे आपकी नॉलेज की वजह से हो, ओके, क्योंकि आपको नॉलेज है, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है। सोशल मीडिया पे हो सकते हैं आप, मेडिकल लाइन में भी हो सकते हैं आप, गवर्नमेंट जॉब लॉ फील्ड से भी हो सकते हैं आप, खुद का बिजनेस हो ऐसा हो सकता है, ओके, हीलिंग मोडालिटीज़ से जुड़े हों ऐसा भी हो सकता है, एक हीलर हो सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी से जुड़े हों ऐसा हो सकता है, ठीक है। बातें ज़रूर करते हैं, बुराई ज़रूर होती है आपकी, और बुराई उन्हीं की होती है जिनमें कुछ बात होती है। एक मैजिशियन, मैजिशियन सब कुछ क्रिएट कर सकता है और ये लोगों को बहुत अच्छे से मैनिपुलेट भी कर सकता है, एक और क्वालिटी है। तो उन्हें ऐसा भी लगता है कि भाई आप बात बनाने में ना बहुत माहिर हो, आप बहुत अच्छे से मैनिपुलेट कर लेते हो लोगों को या अपनी बातों में ले लेते हो लोगों को, इसलिए शायद आपके चाहने वाले बहुत हों, ऐसा हो सकता है, ओके। लोग आपकी तरफ जल्दी अट्रैक्ट होते हो, ऐसा हो सकता है। लेकिन आपकी जो सेल्फ वर्थ है ना वो काफ़ी हाई है, मतलब ये चीज़ है कि आपको डर नहीं है। जो चीज़ है ना, मतलब अगर आपको ये है कि ठीक है कोई आपको सहारा नहीं दे रहा, कोई आपकी हेल्प नहीं कर रहा, आप अकेले खड़े होकर अपने लिए स्टैंड ले सकते हो, मतलब आप उतनी पावर रखते हो, आप खुद से काम कर सकते हो, वो भी चीज़ है आपके अंदर। तो उस चीज़ को लेके भी पीठ पीछे बातें होती है कि इसको किसी चीज़ का डर नहीं है या इसको किसी से कोई मतलब नहीं है, अगर आप इसके साथ चल रहे हो तब भी ठीक है, नहीं चल रहे तो ये अकेला चलने के लिए तैयार है, वो चीज़ है।
वो एक कहते हैं ना जंगल का राजा, तो आप वही हो, तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, ये चीज़ है। लेकिन हाँ, कभी-कभी ये आपको भी फील होता है, आखिर आप इंसान हो तो आपको भी लगता है कि भाई ये लोग ऐसे क्यों कर रहे हैं, या आपको ये चीज़ समझ आती है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, ये जितने भी लोग हैं, ये सारे के सारे अपने मतलब से ही आपके पास आ रहे हैं। बाकी असल जो आपकी लाइफ में हो रहा है, जो आपको फील हो रहा है या जो आप बोल रहे हो, उनसे इनका कोई मतलब नहीं है। और लोग सच में ही मतलब वाले दोस्त बन गए हैं। तो यही चीज़ को लेके पीठ पीछे बातें होती हैं, ठीक है। आप काफ़ी जस्टिस लवर हो, मतलब किसी के साथ गलत नहीं करते, जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड मुंह पे बोलते हो। और ये सोसाइटी भी हो सकती है कि भाई आप किसी सोसाइटी में रहते हो, वहाँ पे लोगों से आपकी बनती ना हो, ऐसा हो सकता है। तो आप औरों से अलग हो, मतलब यूनिक हो। आप किसी भी तरीके के ग्रुप में हो एंड ठीक है, किसी भी क्लब में हो आप ऐड, तो वहाँ भी आपकी मतलब विचार औरों से अलग ही रहते हैं, या आपका काम करने का अंदाज़ औरों से अलग ही रहता है। ऑफिस में भी हो सकता है कि भाई सेम उसमें है, पोस्ट में है या एक टीम में है, लेकिन आपके विचार औरों से अलग हैं, आपको नहीं समझ आती है दूसरों की, या आपका काम करने का तरीका, आपका बोलने का तरीका बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, क्लियर कट बात करना, भाई घुमा घुमा के बात नहीं करनी है, सीधी बात करनी है, चाहे अच्छी लगे चाहे बुरी लगे, वो चीज़ हो सकती है ना। वो एक सन, एक स्टार, वो वाली क्वालिटी आप में ऐसा भी है कि लोगों की नज़र भी आप पर टिकी रह जाए, वो वाली चीज़ें भी हैं आपके साथ। आपका स्टैंडर्ड काफ़ी हाई है। आपके साथ धोखे भी बहुत होते हैं, आपके साथ धोखे भी बहुत होते हैं, बहुत ही ज़्यादा। ये चीज़ है कि वो कहते हैं ना पीठ पीछे खंजर भोंकना या आपके लिए गलत बातें बोलना, वही पीठ पीछे बातें हो रही हैं। लेकिन हाँ, आप में एक यूनिकनेस है जो आपको औरों से अलग बनाती है। और आपके जो वो मूड स्विंग्स होते हैं या आपका जो नेचर है ना, उसको समझ कोई नहीं पाता। इवन शायद आप भी ये बात मानते होंगे कि हाँ मुझे नहीं पता कि मैं कैसे रिएक्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, क्योंकि कभी आप शांत हो, कभी आप बहुत गुस्से में हो, कभी आपको औरों से अलग फील होता है, कभी आप बहुत ही नॉलेजेबल बातें करते हो, कभी आप बिल्कुल ही लेज़ी हो जाते हो। तो मतलब बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट शेड्स हैं आपकी, वो चीज़ें हैं। सो या गाइस, मुझे यही दिख रहा है, यही पीठ पीछे बातें होती हैं कि ये इंसान अलग है, यूनिक है, या इस इंसान को समझ पाना बहुत मुश्किल है। ओके, सो यही मुझे दिख रहा है। अगर मैं आपकी बर्थ डेट की बात करूँ, पाँच चौदह तेईस, सात सोलह पच्चीस और नौ अठारह सत्ताईस, दो ग्यारह बीस हो सकती है। और यहाँ पे मुझे बर्थ डेट दिख रही है छः पंद्रह चौबीस, आठ सत्रह छब्बीस, एक दस उन्नीस अट्ठाईस, यही मुझे बर्थ डेट दिख रही है। अगर मैं बर्थ मंथ की बात करूँ, जनवरी, फरवरी, मई, जून और यहाँ पे जुलाई, अगस्त और नवंबर, अक्टूबर, यही मुझे बर्थ मंथ दिख रहे हैं। जो बर्थ मंथ और बर्थ डेट मैंने बताई है, अगर वो रेजोनेट नहीं करती, स्टिल रीडिंग रेजोनेट करेगी। ज़ोडिएक साइन की बात की जाए तो यहाँ पे फायर साइन है, एयर साइन है, वाटर साइन भी है और अर्थ साइन भी है। तो ज़ोडिएक साइन यहाँ सारे ही मौजूद हैं, स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन नहीं बताऊंगी। या गाइज आई होप रीडिंग अच्छी लगी और रेजोनेट की हो की हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर देना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी। मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय।